क्या राजनीति एक पवित्र कार्य है? यदि हाँ, तो फिर भारतीय नेता नाटक करके इसका स्वरूप क्यों बिगाड़ रहे हैं? क्या नेताओं के नाटकों से तंग आ चुकी है भारत की जनता? क्या ये नेता काम कम और राजनीति ज़्यादा करते हैं? क्या ये नेता लोग एक दूसरे के साथ उतर ढींगा मारी बारी वाला खेल खेल रहे हैं? क्या भारतीय नेता केकड़ों की तरह व्यवहार कर रहे हैं, जिन्हें केवल एक दूसरे की टांग खींचने के अतिरिक्त और कोई काम नहीं होता? क्या इन भारतीय नेताओं का कोई इलाज है? क्या खोटे भारतीय नेताओं को राजनीति से बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है? क्या NOTA ये काम कर सकता है? क्या NOTA खोटे नेताओं को राजनीति से बाहर निकालकर खड़ा कर सकता है? क्या NOTA नेताओं को सुधरने का मौका दे सकता है? जी हाँ, NOTA ये काम एक झटके में कर सकता है। NOTA का प्रावधान देखने में छोटा लगता है, किंतु यह बड़े बड़े नेताओं का सफाया कर सकता है। छोटा सा दिखने वाला NOTA बड़े राजनीतिक परिवारों और मठाधीशों को हाशिए पर ले जाकर पटक सकता है, जिन्होंने अरबों रुपयों की संपत्ति इकट्ठी कर ली है। भारतीय राजनीति में समा गई गंदगी को पूरी तरह साफ कर सकता है NOTA. बुरे नेताओं की नींद छीन सकता है NOTA. केवल नोटबंदी ही बुरे नेताओं की नींद नहीं छीन सकती, ये काम NOTA भी आसानी से कर सकता है। NOTA उन अपराधियों को हमेशा के लिए राजनीतिक गलियारों से निकालकर बाहर खड़ा कर सकता है, जो लोकसभा और विधानसभा चुनावों में बड़ी संख्या में चुनाव लड़ते हुए दिखाई देते हैं। कैसे हो सकता है यह? इसे समझने के लिए NOTA के वर्तमान प्रावधानों को समझना जरूरी है। भारत के चुनावों में वर्तमान में NOTA का प्रावधान है। इस प्रावधान के अनुसार यदि किसी मतदाता को यह लगे कि चुनाव लड़ रहे नेताओं में से कोई भी उसे पसंद नहीं है, तो वह ईवीएम मशीन पर NOTA के ऑप्शन का प्रयोग कर सकता है। NOTA को दिया गया वोट व्यर्थ नहीं जाता। NOTA को दिया गया वोट कई अर्थ रखता है। पहला ये कि मतदाता ने अपने मताधिकार का प्रयोग करके देश की संवैधानिक व्यवस्था में अपना विश्वास व्यक्त किया है तथा उसने लोकतंत्र में अपनी आस्था जताई है। NOTA का प्रयोग करने वाला मतदाता उस मतदाता से कई गुना बेहतर है जो वोट डालने के लिए अपने घर से बाहर नहीं निकलता। NOTA का प्रयोग करने वाला मतदाता देश की राजनीतिक व्यवस्था के प्रति अपने असंतोष को व्यक्त करता है। NOTA का प्रयोग करने वाले मतदाता की गिनती चुप होकर बैठने वालों में नहीं की जा सकती।
नोटा के वर्तमान प्रावधान मतदाता को केवल इतनी ही ताकत देते हैं कि वे वोट देकर भी किसी को वोट न दें। ये ताकत कम नहीं है, किंतु नोटा की इस ताकत को बढ़ाया जा सकता है। नोटा को भारतीय राजनीति की सफाई के जबरदस्त उपकरण के रूप में काम लिया जा सकता है। नोटा की थोड़ी सी ताकत बढ़ाकर भारतीय राजनीति का चेहरा पूरी तरह बदला जा सकता है। नोटा के संबंध में केवल दो प्रावधान किए जाने की आवश्यकता है। पहला ये कि यदि किसी लोकसभा, विधानसभा, नगरपालिका या ग्राम पंचायत के चुनावों में नोटा को मिले वोट और दूसरे नंबर पर रहे प्रत्याशी को मिले वोटों का योग विजेता प्रत्याशी के वोटों से अधिक हो जाए तो वह चुनाव रद्द किया जाए तथा इन सभी प्रत्याशियों को अगले पाँच साल से पहले देश की किसी भी लोकसभा, विधानसभा, नगरपालिका या ग्राम पंचायत सीट पर चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य घोषित किया जाए, ताकि नोटा के हाथों पिछड़ गए नेता पाँच साल तक जनता जनार्दन की सेवा करके उसका विश्वास अर्जित करें तथा अपने मन को पवित्र करके फिर से राजनीति में आ सकें। ऐसी स्थिति में उस सीट पर तुरंत दोबारा चुनाव करवाने की अधिसूचना जारी की जाए और नए प्रत्याशियों को ही चुनाव लड़ने के लिए आमंत्रित किया जाए। दूसरा प्रावधान ये होना चाहिए कि यदि किसी सार्वजनिक चुनाव में अकेले नोटा को 30 प्रतिशत वोट मिलें तो वो चुनाव रद्द किया जाए तथा नए प्रत्याशियों के बीच दोबारा चुनाव करवाए जाएं। यदि नोटा के संबंध में ये प्रावधान लागू किए जाएं तो देश में राजनीति के नाम पर जनता पर शासन करने वाले खराब नेताओं का राजनीति से सफाया हो जाए और केवल वे नेता ही मैदान में बचें, केवल वे जनसेवक ही मैदान में बचें जो जनता पर शासन नहीं करना चाहते, अपितु जो देश और जनता की सेवा करना चाहते हैं। ऐसे नेताओं को अच्छी तरह समझ में आ जाएगा कि राजनीति शासन करने, धन कमाने, पावर और पोस्ट हथियाने का खेल नहीं है, ये भारत माता की सेवा करने का जरिया है। जनता जनार्दन के सेवक बनकर त्यागी, तपस्वी और मनीषी बनने का जरिया है। राजनीति एक पवित्र कार्य है। इस कार्य के लिए भगवान की भक्ति करने जैसा ही शुद्ध चित्त चाहिए। इस बात से कौन इनकार कर सकता है कि भारतीय राजनीति की सफाई तब तक नहीं हो सकती जब तक कि जनता को चुनने के लिए मनपसंद प्रत्याशी नहीं मिले, और ये काम नोटा बहुत आसानी से कर सकता है।